बैसाखी का अर्थ बैसाखी जिसे वैसाखी वैसाखी या वासाखी के नाम से भी जाना जाता है हिंदू और सिक धर्म में एक एतिहाशिक और धार्मिक त्योहार है यहें आम तोर पर हर साल 13 या 14 अप्रेल को मनाया जाता है जो 1699 में में गुरू बोविन सिंग के तहट योधाओं के खालसा पंथ के गठन की याद दिलाता है कब मनाया जाता है यहें त्योहार हिंदू धर्म में बैसाखी 109 वर्स मनाता है जो विक्रम समवत कलेंडर पर आधारित है बैसाखी के महिने का पहला दिन बैसाखी का होता है यहें हिंदू और सिक्खों के लिए वसंत का त्योहार है शिख धर्म में बैसाखी खालसा की शुरुआत का प्रतीक है यह 1699 में था कि खालसा बनाया गया था इसलिए यह खालसा की शुरुआत है बैसाखी शिख धर्म के इतिहास और पंजाब छेत्र में हुए भारतिय उप महादीप के प्रमुक कारिय क्रमों का आवलोकन करती है बैसाखी से सम्मंदित विभिन नाम बैसाखी जिसे वैसाखी वैसाखी या वासाखी के नाम से भी जाना जाता है बैसाखी का महत्व वैसाखी सिख धर्म के इतिहास और पंजाब छेत्र में हुए भारतिय उप महादीप के प्रमुक कारिय करमों का आवलोकन करती है सिख के जनम के एक प्रमुक शिख त्योहार के रूप में वैसाखी को मनाया जाता है मुगल समराट औरंग जेव के आदेश के तहत इसलाम में बदलने से इनकार करने के लिए गुरू तेख बहदुर के उत्पीडन और निस्पादन के बाल शुरू हुआ वैसाखी के दिन सिख धर्म के दस्वे गुरू के राजबिशेक और खालसा के एतिहसिक गठन को शुरू किया गया वैसाखी वह दिन था जब ओपनिवेसिक ब्रिटिस सामराज के अधिकारियों ने एक सभा पर जलिया वाला बाग हत्याकांड को अंजाम दिया था जो ओपनिवेसिक सासन के खिराब भारतिय आंदोलन के लिए एक घटना थी कई हिंदों के लिए त्योहर उनका पालंपरिक सोर नया साल है एक फसल उत्सव गंगा जेलम और कावेरी जैसी पवित्र नदियों में इसनान करने का उसर मंदिरों का दोरा करना दोस्तों से मिलना और अन्य उत्सवों में भाग लेना है वैसाखी कैसे मनाते हैं वैसाखी पर गुरुद्वारों को सजाया जाता है और इस्थानिय गुरुद्वारों सामुदाइक मेलों और नगर कीरतन के जुलसों में जाने से पहले शिक द्वारा जिलों या नदियों में इसनान किया जाता है और लोग उत्सव के ख़द्य पदार्तों को सामाजिक और साजा करने के लिए इखटा होते हैं कई हिंदों के लिए यह गंगा जेलम और कावेरी जैसी पवित्र नदियों में इसनान करने का मंदिरों का दोरा करते हैं दोस्तों से मिलते हैं और उत्सव के भोजन का पार्टी करते हैं किसान वैसाखी कैसे मनाते हैं वैसाखी पंजाब छेत्री के लोगों के लिए एक फसल उत्सव है अप्रेल के महिने में किसान वैसाखी का तेवार मनाते हैं इस समारों का जसन मनाने का मुख्यकार्ण सर्दियो या रवी जो गेहूं चारा फसले आलू तेल के बीज की फसल की कटाई है यह वह समय है जब किसान धन से इलादे होते हैं और इस तरहें वे अपनी मेहनत का फल भोगना चाहते हैं वैसाखी का इतिहासिक महत्वे सिक इतिहास के अनुसार वैसाखी को खालसा धर्म के रूप में याद किया जाता है यह नोवे गुरु तेख भादुर को सताय जाने और फिर मुगल समराट औरंगेव के आदेशों के तहट सिरकलम कर दिया गया जब धार्मिक अभ्यास की स्वतंतरता के लिए खड़े हो गए और इसलाम में परिवर्तित होने से इनकार कर दिया गुरु की सहाधत ने शिखों के दस्वे और अंतिम गुरु के राजभ इनकार में में सिर्व हुई थी क्योंकि इस दिन सिखों के दस्वे गुरु गुरु गोविन सिंग ने सिख योद्दाओं को बपित्स्मा देकर पंति खाल्सा की स्थापना की थी जो की सुद्ध पंक्तियों का आदेश था धार्मिक स्वेतंतरता रक्षा के लिए इसलिए वैसाखी या वैसाखी त्योहार को खाल्सा पंत के गठन के उत्सव के रूप में मनाया गया और इसे खाल्सा सरजाना दिवस और खाल्सा सजना दिवस के रूप में भी जाना जाता है यहें त्योहार वैसाखी के दिन आम तोर पर 14 अप्रेल 1609 में से मनाया जाता है खालसा पंत का जनम 13 अप्रेल 1699 में को हुआ था वैसाकी पारंपरिक शिक नव वर्स रहा है हिंदू इतिहास के अनुसार वैसाक का पहला दिन 169 वर्स का प्रतीक है यहें तमिलाडू, केरल, ओडिसा, पस्टिम बंगाल, असम, बिहार, उत्राखन, उत्रप्रदेश, हिमाचल प्रदेश, हरियाना, पंजाब और भारत के अन्ने हिस्सों में हिंदों के लिए नए साल का दिन है यहें छेत्रिय रूप में हिंदों के बीच कई नामों से जाना जाता है, हालंकि उत्सव और इसका महत्व समान है यह हिंदुओं द्वारा पवित्र नद्यों में इसनान करके मनाया जाता है क्योंकि उनका मानना है कि देवी गंगा नदी बैसाखी पर प्रत्वी पर उतरती है जैहिंग